भारतीय ड्रोन महोत्सव मनाया जा रहा है प्रगति मैदान में। तानाशाही सरकार है, कितने पत्रकारों को इन्होंने जुल्म के खिलाफ इनके कच्छे उतरवाने का काम किया। कि आप बहुत अच्छे पत्रकार हैं। 2013 में वो प्रलय आपने देखा होगा। अयोध्या का रहने वाला हूं मैं। लाल किले पे बुलडोजर चलाना चाहिए।
नमस्कार साथियों, आज हमारे साथ हैं एक महान शख्सियत shravan pandey, जो कि अपने नाम से जाने जाते हैं, बेबाक होकर तमाम मुद्दों पर, देश के ताजा हालातों पर और तमाम मुद्दों पर बेखौफ होकर अपनी बात को रखते हैं। shravan pandey जी, स्वागत है आपका।
आप सभी दर्शकों का भी स्वागत है, धन्यवाद।
आज gyanvapi का फैसला आया,
आपने एक मूवी देखी होगी सनी देओल का, उसमें डायलॉग होता है कि तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख, आखिर मिलॉर्ड इस देश को न्याय कब मिलेगा? आखिर क्या इस देश में धार्मिक मुद्दे ही रह गए हैं? मैं कहता हूं अगर सुप्रीम कोर्ट इस पे फैसला सुनाना चाहिए, जो लोग भारतीय जनता पार्टी के नमूने हैं वो जहां जहां मस्जिद है वहां वहां वो पिटीशन डाल के और कोर्ट के समय को जायज नहीं मानते हुए वो कोर्ट के सम्मान नहीं करते कहीं एक विशेष समुदाय को टारगेट करके और ये सीधे तौर पे ये देश की जनता को मुद्दों से भटकाना चाहती है।
बड़ा बड़ा
आखिर ये कौन लोग हैं जो कोर्ट के समय को हमेशा बर्बाद करने की कोशिश करते हैं? मैं बताइए, हम उसी समाज से आते हैं। एक आपको इस समय जो मौजूदा हालत बनी हुई है, एक कबीर दास जी का दोहा है, हिंदू कहे मोहराम पियारा, तुर्क कहे रहमान, आपस में दो लड़ मरे मरन न जाना को। ये इससे पहले कानून था, लेकिन कुछ लोग इस देश में एक नफरत की और सांप्रदायिकता फैलाने के लिए ये कार्य कर रहे हैं। आपने देखा होगा कोई हिंदू योद्धा सेना, कोई महाराणा प्रताप सेना, कोई नारंगी, कोई संघी, कोई बजरंगी। फिर ये सरकार देश की जनता को फिल्मों के जरिए और कहीं ना कहीं व्हाट्सएप और फेसबुक के जरिए देश की जनता को प्रदर्शित करना चाहती है। लेकिन मैं कहता हूं, आप जैसे सच्चे पत्रकारों के भी ऊपर उंगलियां ऐसी मेरी रहेंगी। हम संविधान को मानते हैं, हम कानून को मानते हैं, बिल्कुल नहीं मानते हैं।
तो बाकी लोग नहीं मान रहे
तो आप देखिए, अगर उस कानून को आप उल्लंघन नहीं कर रहे हैं, आप पूजा स्थल एक्ट 1991 में कहता है जो मंदिर जहां पे है, जो मस्जिद जहां पे है, जो गिरजाघर जहां पे है, इस देश में करोड़ों मंदिर हैं, लाखों मस्जिदें हैं, हजारों गिरजाघर हैं और सैकड़ों गुरुद्वारे हैं। आप अपनी राजनीतिक रोटियां सेकने के लिए आप देश में कभी मस्जिद का मुद्दा ले आएंगे, कभी गिरजाघर का मुद्दा ले आएंगे। कल को आप कहेंगे जहां हजारों लोग भूखे लोगों को भोजन मिल रहा है, आप कहेंगे गुरुद्वारों के नीचे भी मस्जिद वो मंदिर है हमारी। आखिर भारत, भारत की जो संस्कृति है वो कहीं ना कहीं आप अगर इस घर के भी नीचे आप खुदाई करिए तो कुछ ना कुछ ऐसे हमारे धार्मिक तत्व मिल जाएंगे। हम भगवान को मानते हैं, भगवान, भगवान देखिए, भगवान तो मैं कहता हूं पूरे देश की खुदाई होनी चाहिए, आखिर ताजमहल की खुदाई होनी चाहिए।
नहीं, अगर मानते हो तो आप ऐसी बात क्यों करते हैं?
आप बताइए, औरंगजेब के नाम पे औरंगजेब को आप पसंद नहीं करते, औरंगजेब के किले को आप पसंद करते हैं। भारतीय जनता पार्टी आखिर क्या औरंगजेब के किले पे बुलडोजर चलाना चाहिए? मुझे भाईजान आप बताइए, जहां अयोध्या का रहने वाला हूं मैं, लाल किले पे बुलडोजर चलाना चाहिए?
उसमें जांच चल तो रही है, ताजमहल की तमाम जांच कर रही
आखिर जहां से टूरिज्म से पैसा आता है उस पे सरकार बुलडोजर नहीं चलाएगी। केवल एक नैरेटिव फैलाने के लिए अयोध्या का रहने वाला हूं मैं। राम मंदिर, अभी भी राम मंदिर का निर्माण नहीं हुआ है, केवल उस पर सियासत की जा रही है।
नहीं, आधा बन गया है अभी। कहा मोदी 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 जी ने नेपाल में कहा, नेपाल में कहा कि आधा बन गया है।
अरे मैं अयोध्या से हूं, देखिए सुनिए, देखिए मैं अयोध्या से हूं, अभी इतनी ऊंची दीवारें नहीं पहुंची।
आप
आप चलिए अयोध्या आपको दिखा देते हैं।
हम्म,
ये केवल सरकार, आपने देखा होगा उन्नीस सौ उनचास के बाद ये सरकार हमारे भगवान को एक कैद खाने में बंद करने का काम किया। वही हाल ये बनारस में देखिए, बनारस काशी जो कहा जाता है बारह ज्योतिर्लिंगों में से एक हमारे आराध्य शंकर की वहां एक ज्योतिर्लिंग है जिसे हम विश्वनाथ टेम्पल कहते हैं। आखिर बताइए, जो तीनों लोगों के मालिक, जिनकी तीसरी आंख खोलने से देश में प्रलय आ जाता है, आपने केदारनाथ देखा ही होगा, आपके साथ दो हज़ार तेरह में वो प्रलय आपने देखा होगा। क्या कहेंगे इनको, जिन्होंने सबसे ज्यादा काशी कॉरिडोर के नाम पे सबसे ज्यादा हमारे शिवलिंगों को तोड़ा? आखिर क्या वो कौन लोग थे? वो औरंगजेब तोड़ने आए थे, बाबर तोड़ने आए थे, अकबर तोड़ने आए थे या शाहजहां तोड़ने आए थे? किसके शासनकाल में, किसके शासनकाल में हमारे वो वहां पे काशी कॉरिडोर के नाम पे, मतलब आप छोटे छोटे मंदिरों को विध्वंस करके, आप छोटे छोटे शिवलिंग को विध्वंस करके, आखिर हमारे आस्था, हम भगवान श्री राम के हमारे आराध्य हैं, शंकर हमारे आराध्य हैं, लेकिन आप धर्मो रक्षित धर्म, हम धर्म की रक्षा करते हैं, हम धर्म का व्यापार नहीं करते।
अरे कॉरिडोर बना दिया गया इतना। योगी
हूं कि आप बहुत अच्छे पत्रकार हैं, बहुत अच्छे पत्रकार हैं, तो इसमें क्या हो गया देश की जनता? लेकिन जब आप सच्चाई की खबर जनता को लगातार पहुंचाते रहेंगे तो जनता जब आपको कहेगी कि आप सच्चे पत्रकार हैं, तो कहीं ना कहीं आपने देखा होगा जिस तरह से godi media आज देश में, पूरे देश में आपने देखा होगा सबसे ज्यादा इस समय महंगाई पे बात नहीं हो रही है, इस समय कहीं ना कहीं godi media इस देश के लोकतंत्र का खात्मा कर रही है। लेकिन आप जैसे पत्रकारों को मैं सलाम करता हूं कि जिन्होंने इस देश के चौथे स्तंभ को बचाने के लिए अपने माइक को पकड़ के अपने हाथ में, क्योंकि ये तानाशाही सरकार है, कितने पत्रकारों को इन्होंने जुल्म के खिलाफ इनके कच्छे उतरवाने का काम किया, आपने देखा होगा मध्य प्रदेश में, उत्तर प्रदेश में। तो कहीं ना कहीं अब इस देश को बचाने के लिए आप जैसे पत्रकारों की जरूरत है और हम जैसे युवाओं को। कौन सी सस्ती होगी आप बताइए? दो महीना पहले जो पेट्रोल, दो महीने पहले जो पेट्रोल और डीजल के दाम थे वही दाम आज हैं।
दो सौ रुपये किलो पे घट गए आप।
आज चुनाव के बाद पेट्रोल और डीजल के दाम हाई कर देंगे।
अरे पूरे दस रुपए घट गए, एक साथ दस रुपए यहाँ पे।
एक्साइज, एक्साइज, एक्स, देखिए आप एक साथ दस रुपए दो महीने पर बढ़ाने का काम किए थे, आप दो महीने पहले जाके उठा लीजिए, देख लीजिए सत्ताईस रुपए एक्साइज ड्यूटी सबसे ज्यादा इस समय बीजेपी शासनकाल में रखा जा रहा है। आज क्रूड ऑयल का दाम आप देख रहे होंगे सत्तर रुपए प्रति बैरल है। आखिर क्या भारतीय जनता पार्टी के शासनकाल में वही ओएनजीसी रिफाइनरी कंपनी वही पूरे देश में, नेपाल में भी, भूटान में भी उसका पेट्रोल बेचती है, लेकिन भारत में पेट्रोल आखिर क्यों महंगा होता था? इसी सरकार के शासनकाल में सबसे ज्यादा एक्साइज ड्यूटी लेने का काम किया गया। और हम, और हम हमेशा इस देश के साथ खड़े हैं और आजाद भगत सिंह के मकसद हैं। मैं कहता हूं देश के युवाओं को जागने की जरूरत है। ये ड्रोन महोत्सव मनाया जा रहा है प्रगति मैदान में।
शायद ये देश की आम जनता के लिए नहीं है, ये गुलाम बनाना चाहते हैं। लेकिन मैं देश का युवा हूं, इस सरकार से, इस जमहूरियत से हमेशा सवाल पूछा हूं, क्योंकि ये जुल्मी और तानाशाही सरकार देश की आवाम को ये कहीं ना कहीं गुमराह कर रही है। और मैं कह देना चाहता हूं, जुल्मी कब तक जुल्म करेगा, सत्ता के गलियारों से जर्रा जर्रा गूंज उठेगा इंकलाब के नारों से। हम आवाज उठाएंगे, सवाल पूछे से सरकार से। जिंदा कौमें पांच साल इंतजार नहीं करती हैं, सरकार को जवाब देती हैं। आखिर इसी सरकार ने कहा था बहुत हुआ युवाओं पे अत्याचार, अब की बार मोदी सरकार। इसी सरकार ने एसएससी जीडी के बच्चों के ऊपर लाठी और डंडे बरसाने का काम किया। ये डंका आपका बज रहा होगा, शायद आपके पास ज्यादा माल आ रहा होगा, इस देश का डंका नहीं बज रहा है। मोदी जी ने देश की लंका लगाने का काम किया है। सरकार हमें गुलाम बनाना चाहती है। मैं कहता हूं, आप बता दीजिए, आप इतिहास जाके पढ़िएगा, लाखों मंदिरों और मस्जिदों में आखिर क्या वही कहा जाता था, गांधी जी ने कहा था, ईश्वर अल्लाह तेरे नाम सबको सम्मत दे भगवान। सत्य परेशान हो सकता है, पराजित नहीं हो सकता है, लेकिन भारतीय जनता पार्टी सावरकर को मानती है, हम भगत सिंह को मानते हैं, हम मंगल पांडे को मानते हैं, अशफाक उल्ला खान को मानते हैं। आप बताइए, जिस तरह से मंगल पांडे ने अठारह सौ सत्तावन में क्रांति लाई थी पूरे अंग्रेजों के खिलाफ, उसी तरीके से ये shravan pandey 2022 में क्रांति लाने का काम करेगा। बिल्कुल ये क्रांति की आवाज है, लाखों लोग खड़े होंगे। आप देखिएगा, जेपी एक एक से बूंद बूंद से घड़ा बढ़ता है। हम हुंकार के जरिए देश के युवाओं को जोड़ने का काम कर रहे हैं और इस सरकार के खिलाफ हम आवाज उठाएंगे। और ये जो सरकार है सत्ता में बैठी हुई, ये जाति धर्म और मजहब के नाम पे जो लड़ाना चाहती है, अब जाति धर्म के नाम पे लड़ाई नहीं होगी। अब सरकार ने जो मैनिफेस्टो जारी किया था, जिसमें उन्होंने कहा था सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास सबका प्रयास, अब उस मुद्दों पे लेके हम सरकार से सवाल करेंगे और सरकार ने जो जो वायदे किए थे उसका जवाब चाहिए हमें।